हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ मीता। मेरे चैनल Cook With Meeta में आप सभी का स्वागत है। देख रहे हैं एक एक दाना खिला खिला लग रहा है। व्रत में जनरली लोग साबूदाने की खिचड़ी खाना पसंद करते हैं क्योंकि ये बहुत जल्दी बन जाती है। पर प्रॉब्लम ये होती है कि जनरली सभी से साबूदाने की खिचड़ी खिली खिली नहीं बन पाती है। अगर आपकी भी साबूदाने की खिचड़ी परफेक्ट नहीं बनती है तो ये वीडियो आपके लिए है। मैंने कुछ टिप्स भी शेयर किए हैं जिससे आपकी खिचड़ी बिल्कुल खिली खिली और परफेक्ट बनेगी। तो देर किस बात की, साबूदाने की खिचड़ी बनाना शुरू करती हूँ। देखिए, ये तीन तरह का साबूदाना है जो मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। ये बारीक वाला है जिससे पापड़, खीर, डेजर्ट या साबूदाना बड़ा भी बनता है। ये मीडियम साइज़ का है जिससे खिचड़ी, साबूदाना बड़ा वगैरह बनता है। साबूदाना बड़ा तो बारीक वाले साबूदाने से भी बनता है। और ये है बड़ा वाला साबूदाना जिसे हम भून कर खाते हैं। इन दोनों की हमें अभी ज़रूरत नहीं है। हमें ये मीडियम साइज़ वाला साबूदाना लेना है खिचड़ी के लिए। ये मैंने एक कप लिया है, इसे बाउल में डाल देती हूँ। सबसे पहले इसे दो तीन बार पानी बदल कर वॉश कर लेना है। हल्का सा रब करते हुए वॉश करेंगे ताकि साबूदाने के ऊपर जो डस्ट लगा होता है वो निकल जाए। पानी देखिए एकदम क्लाउडी हो गया है। फिर से इसे वॉश कर लेती हूँ। इस तरह से मैंने इसे तीन बार वॉश कर लिया है। अब इसे स्ट्रेनर में निकाल देती हूँ ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी हो वो निकल जाए। अब इस साबूदाने को बाउल में डाल देती हूँ। और मैंने यहाँ एक कप साबूदाना लिया था तो उसी कप से हमें पानी लेना है। पानी एक कप से थोड़ा सा कम यानी दो तीन टेबल स्पून कम ले रही हूँ। ये बहुत ज़रूरी टिप्स है, इस बात का हमें बहुत ध्यान रखना है कि आप साबूदाने में कितना पानी डाल रहे हैं फूलने के लिए। अगर पानी ज़्यादा हो गया तो खिचड़ी चिपचिपी हो जाती है। आप देख सकते हैं इसका लेवल, देखिए मैंने ज़्यादा पानी नहीं डाला है। अब मैं इसे ढक कर तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देती हूँ, या आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं। देखिए तीन से चार घंटे हो गए हैं तो मैं साबूदाना देख लेती हूँ। देखिए कितने अच्छे से फूल गई है। मैं एक दबा कर दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे से दब रहा है।
और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। एक एक दाना मोती की तरह दिख रहा है। आप इस साबूदाने को ढककर फ्रीज में भी दो तीन दिनों के लिए स्टोर कर सकते हैं और जब चाहे आप इसे कोई भी रेसिपी फटाफट से बना सकते हैं। तो चलिए खिचड़ी बनाने के लिए साबूदाना तो रेडी हो गया है और इसमें क्या-क्या INGREDIENTS लगते हैं वो देख लेती हूँ। मैंने यहाँ दो उबले हुए आलू लिए हैं जिसे थोड़े बड़े-बड़े टुकड़ों में इस तरह से कट कर लिया है। आप चाहें तो कच्चे आलू भी ले सकते हैं, पर उसे थोड़ी देर कुक करना होगा। एक टमाटर को छोटे टुकड़ों में कट करके ले रही हूँ। अगर व्रत में टमाटर खाते हैं तो लें, नहीं तो स्किप कर दें। ये मैंने धनिया पत्ती को भी बारीक काट लिया है। दो हरी मिर्च है बारीक कटी हुई, एक इंच अदरक है जिसे ग्रेट कर लिया है। यहाँ पर मैंने दो टेबलस्पून घी लिया है, दो टेबलस्पून मूंगफली है, ये अभी कच्ची मूंगफली है। दो टेबलस्पून कोर्सली ग्राइंड किया हुआ मूंगफली लिया है, इसे मैंने रोस्ट करके ग्राइंड किया है। ये एक टीस्पून चीनी है और ये हाफ Lemon Juice है। बड़ा साइज़ का नींबू था इसलिए हाफ ले रही हूँ। अगर आपके पास छोटे साइज़ की नींबू है तो आप एक नींबू का रस ले लें। मसाले में मैंने लिया है सेंधा नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लें। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप सेंधा नमक लें। काली मिर्च का पाउडर लिया है हाफ टी स्पून और जीरा लिया है एक टीस्पून। मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक पैन लिया है, आप आयरन कढ़ाई में भी बना सकते हैं, पर एल्यूमिनियम या स्टील की कढ़ाई मत लीजिएगा। साबूदाना है तो थोड़ा बहुत तो उसमें चिपकेगा ही, पर नॉन स्टिक पैन में बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। मैं हमेशा आयरन कढ़ाई या नॉन स्टिक में ही बनाती हूँ। अब इसमें दो टेबल स्पून घी डाल दूँगी। घी की जगह आप ऑयल भी ले सकते हैं। घी मेल्ट हो गया है तो मैं ये मूंगफली को घी में रोस्ट कर लूँगी। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसे भूनना है। मूंगफली से जब चटकने की आवाज़ आने लगे तो समझिए कि मूंगफली भून गया है। मूंगफली चटकने लगा है और मूंगफली भून गया है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। अब मैं इसमें जीरा डाल देती हूँ। जीरा का कलर चेंज होने लगा है तो अब मैं हरी मिर्च डाल देती हूँ और ये अदरक भी। इसमें से कुछ भी अगर आप व्रत में नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर दें। भून लेती हूँ इसे थोड़ी देर। अब इसमें ये बॉयल किए हुए आलू डाल देती हूँ। इसे भी दो मिनट भून लेती हूँ। अगर आप कच्चे आलू ले रहे हैं तो आलू थोड़ी देर लो फ्लेम पर ढक कर पका लें। आलू मेरा भुन गया है तो ये टमाटर डाल देती हूँ। टमाटर को भी दो तीन मिनट भून लूँगी। आलू और टमाटर दोनों भून गए हैं तो अब ये साबूदाना डाल देती हूँ। फ्लेम को लो रहने दूँगी क्योंकि साबूदाना बहुत जल्दी कुक हो जाता है। अब इसमें सेंधा नमक डाल दूँगी। ये काली मिर्च का पाउडर है, ये मूंगफली का पाउडर है। आप इसमें सब कुछ फटाफट से डालें। इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मैं इसमें चीनी भी डाल देती हूँ, जिससे इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर आता है। लो फ्लेम पर ही साबूदाने को भूनना है। मैं इसमें Lemon Juice डाल देती हूँ। इसमें जो नींबू और चीनी का खट्टा मीठा सा फ्लेवर आता है ना, वो इस खिचड़ी के स्वाद को चार गुना बढ़ा देता है, इसलिए आप इसे स्किप ना करें। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए ढक देती हूँ, कम से कम एक से दो मिनट के लिए। देखिए दो मिनट हो गए हैं तो मैं लिड हटाकर देख लेती हूँ। देखिए साबूदाना बिल्कुल अलग-अलग दिख रहा है, बिल्कुल भी नहीं चिपका है ये साबूदाना। अब इसमें ये मूंगफली भी डाल देती हूँ और ऊपर से ये धनिया पत्ती भी डाल दूँगी और इसे मिक्स कर लेती हूँ। देखिए कितना कलरफुल दिख रहा है ये। मूंगफली को सबसे लास्ट में डाल रही हूँ ताकि इसका क्रंच बना रहे। और देखिए एक एक दाना अलग-अलग दिख रहा है। आप इसे व्रत में ही नहीं ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं किसी भी दिन। तो अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। अगर आपको मेरी साबूदाने की खिचड़ी की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो आप भी सारे टिप्स फॉलो करते हुए साबूदाने की खिचड़ी ज़रूर ट्राई करें, तो आपकी भी खिचड़ी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और एकदम खिली खिली बनेगी। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपकी ये साबूदाने की खिचड़ी कैसी बनी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।